हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप आज मैं आपके लिए बहुती मज़ेदार जूस की रेसिपी लेकर आई हूँ इसे बनाने के लिए जूसर की जरूरत नहीं है और कई सारी वेज़िटेबल्स से हम इसे बनाएंगे तो यह हमारे लिए बहुत हेल्दी है पूरी बोडी के लिए आप अगर अपना वेट कम करना चाहते हैं तो आपके लिए यह बहतरी नॉप्शन है आपकी इसकिन भी गलो करेगी और आपका वज़न भी कम हो जाएगा तो कैसे बनाना है आईए सीख लेते हैं तो यहाँ पर मैंने सारी वेज़िबल्स कर लिए जिनका हम जूस बना रहे हैं एक मीडियम साइस की चुकंदर ली है दो गाजर के मैंने चोटे-चोटे से पीस बनाए हैं दो लिए है मैंने मीडियम साइस के टमाटर और एक खीरे के मैंने स्लाइस किये हैं और एक हम लेंगे लेंगे लेमन चलिए फटा-फट से जूस बना लेते हैं तो इसके लिए मैंने लिया है ये grinding jar आपको juicer की जरूरत नहीं है आप अपना grinding jar लिजे और इसमें सारी ही vegetables एड़ कर दीजे मैंने इसमें सिर्फ ये vegetables ली हैं अगर आपको कोई दूसी vegetables पसंद हैं तो वो आप इसमें शामिल कर सकते हैं और कोई भी fruit अगर आपको पसंद है तो वो भी आप इसमें एड़ कर सकते हैं अब इसमें हमें पानी एड़ करना है तो यहाँ पर ये मैंने पानी भी एड़ कर दिया है इसमें अब इसे हम cover करेंगे और इसे grind कर लेंगे तो ये मैंने grind कर लिया है इसमें हम beetroot add करते हैं इस वजह से इसका color बहुत अच्छा आता है और इसका taste भी बहुत अच्छा लगता है तो grind कर लिया है इसे अब इसे हमें चानना है इस तरह का juice बना कर आप regular अपनी diet में शामिल कर सकते हैं सब के लिए फाइदे मंद है और इसका taste भी बहुत अच्छा लगता है आप एक बार बना कर देखना तो चान लिया है मैंने इसे अब इसमें हम add करेंगे नीबू तो बहुत ही जटपट फटा फट से ये juice हमारा बन तो try ज़रूर करना वीडियो कैसी लगी है मुझे comment section में आकर बताना मैं आपसे जल मिलूँगी एक और मज़ेदा recipe के साथ Bye, thanks for watching